हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप। मैं रवि कुमार एक और फिर से नए वीडियो में हाजिर हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप सरकारी स्कूल में principal कैसे बन सकते हैं। दोस्तों यदि आप एक सरकारी प्रिंसिपल बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखते रहिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों सरकारी प्रिंसिपल बनने के दो रास्ते हैं आपके पास। पहला रास्ता है आपके पास कि आप एग्जाम के थ्रू सरकारी प्रिंसिपल बन सकते हैं और दूसरा रास्ता है कि आप प्रमोशन के थ्रू सरकारी प्रिंसिपल बन सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि सरकार की तरफ से प्रिंसिपल के लिए वैकेंसी निकाली जाती है। अब इस वैकेंसी का आप क्या फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों वैकेंसी का फॉर्म भरने के बाद आपका रिटन एग्जाम होता है, उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, देन आप क्या एक सरकारी प्रिंसिपल बन जाते हो। दोस्तों ये रास्ता है आपका एग्जाम के थ्रू। दोस्तों अब इसके बाद बात आती है कि इसके लिए क्या qualification चाहिए। तो दोस्तों आपको सिर्फ स्नातक, परास्नातक और बीएड की डिग्री लेना है। जिन लोगों को इंग्लिश में समझ में आता है वो समझ लें, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और बीएड का डिग्री आपको लेना है। इसके बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं एक सरकारी प्रिंसिपल के फॉर्म को भरने के लिए। दोस्तों जब आप सक्सेसफुली एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद आपका इंटरव्यू वगैरह हो जाता है, तो फिर आप सक्सेसफुली एक सरकारी प्रिंसिपल बन जाते हैं और आपके हाथ में ग्रीन पेन आ जाता है। दोस्तों ये तो बात हो गई आपकी प्रिंसिपल बनने की। अब दोस्तों हम बात करेंगे सेकंड रास्ता जो है आपका प्रमोशन के थ्रू। दोस्तों प्रमोशन के थ्रू अगर आपको सरकारी प्रिंसिपल बनना है तो इसके लिए आप एक सरकारी टीचर होने चाहिए। दोस्तों जैसा आपको पता होगा, सरकारी टीचर बनने के लिए आपको सिर्फ अंडर ग्रेजुएट की डिग्री और आपको बीएड की डिग्री चाहिए। यदि आप टेंथ तक का बनना चाहते हो, यदि आप ट्वेल्थ तक के बनने चाहते हो तो उसके लिए कुछ अलग qualification है। तो हम अभी केवल प्रिंसिपल की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यदि आप कोई भी एक टीचर हो, आप अगर एक सरकारी टीचर हो तो उसके बाद आप एक सरकारी प्रिंसिपल भी बन सकते हो बाय प्रमोशन। लेकिन दोस्तों प्रमोशन में क्या होता है कि हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं होती है कि आप एक सरकारी प्रिंसिपल बन जाओगे। लेकिन जब आप एग्जाम के थ्रू बनते हो तो एग्जाम क्लियर होने के बाद आपकी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी हो जाती है कि आप एक सरकारी प्रिंसिपल बन जाओगे। तो दोस्तों डिफरेंस बस इतना ही है कि सरकारी प्रिंसिपल जो एग्जाम के थ्रू बनता है उसकी श्योरिटी हो जाती है हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो प्रमोशन के थ्रू बनते हैं उनकी कोई श्योरिटी नहीं होती है कि बने कि ना बने। दोस्तों मान लीजिए किसी स्कूल में तीन टीचर हैं।
अब इन टेन टीचरों में से मान लीजिए ए टीचर है, बी टीचर और सी टीचर है। अब ए बी सी में से जो सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा उसको सबसे पहले principal बनाया जाएगा और जो कम एक्सपीरियंस होगा उसको principal नहीं बनाया जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ एक्सपीरियंस के साथ में इनके पास इनकी qualification जो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री भी होना अनिवार्य है। अगर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं होगा, मान लीजिए ए बी सी है, तीनों टीचर के लिए तो एलिजिबल है, लेकिन इनमें से केवल एक के पास केवल पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है तो सिर्फ एक ही को बनाया जाएगा। तो मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री जो होना है वो कंपलसरी है। तो दोस्तों काफ़ी चीज़ें होती हैं, इन चीज़ों को देखा जाता है, उसके बाद एक सरकारी principal को बना दिया जाता है। दोस्तों यदि कुछ आप जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो दोस्तों comment बॉक्स में comment करके आप अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। और दोस्तों यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर आप प्रेस कर दें। प्रेस करते नोटिफिकेशन बेल आएगा उस पर आप प्रेस कर दें। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। दोस्तों एक हमारा Facebook Page भी है, Aaiye Gyan Badaye online learning videos, दोस्तों जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा, या आप डायरेक्टली फेसबुक पे सर्च कर लें Aaiye Gyan Badaye online learning videos. दोस्तों इस पेज को आप जरूर लाइक करके रखें, क्योंकि वहाँ पर हम आपको आने वाली वैकेंसीज के जो भी अपडेट्स होते हैं वो सारे देते रहते हैं। और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि यहाँ पर भी हम आपको काफ़ी अपडेट्स देते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की समाप्ति करते हैं, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।